Hello guys hello guys welcome back again. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ethylene signalling pathway. Ethylene जैसा कि आपको पता है प्लांट ग्रोथ हार्मोन है और इसके काम यहाँ पे हम बात नहीं करेंगे। यहाँ पे हम इसके signalling pathway किस तरह से एक्टिवेट होता है, किस तरह से इसे ऑफ किया जाता है वो बात करेंगे। साथ में इसके रिसेप्टर भी हम चर्चा करेंगे। तो इसके देखिए बाइंड करता है ethylene binds with membrane bound receptor. किसके साथ करता है? मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर के साथ में बाइंड करता है। और ये इसके जो रिसेप्टर होते हैं इथाइलिन के, वो कैसे होते हैं? डाइमेरिक होते हैं, मल्टी पास ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन से मिलके बने होते हैं। अब इसके मेंबर्स देखें इसके इथाइलिन रिसेप्टर के, तो पांच टाइप के आपको इसके मेंबर्स मिलते हैं। E T R one ethylene triple response one, ethylene triple response two, ethylene E R S one होता है, इथाइलिन रेस्पॉन्स सेंसर वन, और ये होता है सेंसर टू, और ये होता है ई I N four, क्या होता है? इथाइलिन इनसेंसिटिव फोर। ये पांच मेंबर हैं जो आपको ध्यान रखने हैं जहाँ पे जाके इथाइलिन बाइंड करेगा। अब इथाइलिन क्या है? ये एक नेगेटिव रेगुलेटर है, यानी कि जैसे मान लीजिए ये इथाइलिन है, ठीक है, जब ये एब्सेंट होता है, जब ये एब्सेंट होता है तब आप इसका जो रिसेप्टर है वो क्या करता है? एक्टिव हो जाता है, ठीक है, यानी कि क्या है? नेगेटिव रेगुलेटर है। जब ये एब्सेंट होगा तब ही इसका पाथवे जो रिसेप्टर है वो एक्टिवेट हो जाएगा। लेकिन जब इथाइलिन प्रेजेंट हो, इथाइलिन प्रेजेंट होता है तो उस कंडीशन में रिसेप्टर कैसा कैसा हो जाता है? रिसेप्टर इनएक्टिव हो जाता है। तो इथाइलिन रिसेप्टर कैसे हैं? ये नेगेटिव रेगुलेटर होते हैं, इतना आपको ध्यान रखना है, जो आगे हम चर्चा कर लेंगे। अब इसकी हम थोड़ा सा रिसेप्टर की स्टडी करें तो ये आपका रिसेप्टर है, और इसमें देखिए कि इथाइलिन, ये है आपका receptor ethylene triple response one. इसकी स्ट्रक्चर देखिए तो इसकी स्ट्रक्चर सेम बैक्टीरियल के टू कंपोनेंट सिस्टम के होमोलॉज होती है, समजात होती है बिल्कुल। बैक्टीरिया का टू कंपोनेंट सिस्टम होता है उस जैसी होती है। अब देखिए इसमें किसमें मिलता है? ई आर की मेम्ब्रेन में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मेम्ब्रेन में मिलेगा। इसमें देखिए ल्यूमेन में इसका एंसरा होता है प्रोटीन का, रिसेप्टर भी प्रोटीन से मिलकर बना होता है, जबकि इसका सी सिरे कौन सा होता है? साइटोसोल की साइड में होता है। ई आर मेम्ब्रेन पे कॉपर एंजाइम पाया जाता है और इसी कॉपर एंजाइम पे आके इथाइलिन जुड़ेगा। इथाइलिन आपसे पूछा जाए कहाँ अटैच होता है रिसेप्टर पे, तो कॉपर पे आके अटैच होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है जो दो प्रोटीन है वो किससे जुड़ी हुई हैं? सल्फाइड ब्रिज से जुड़ी हुई हैं। अगर हम साइटोसोल में दो डोमेन आपको दिखाई देंगे इस प्रोटीन पे, रिसेप्टर की प्रोटीन पे, एक तो एच है जिसे हम बोलते हैं हिस्टिडीन काइनेस, दूसरा डी है जिसे हम बोलते हैं रिसीवर डोमेन। अब हम आगे चलते हैं, ये हमने रिसेप्टर देख लिया है, हमने नेगेटिव रेगुलेटर देख लिया है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं किस तरह से ये एक्टिवेट होगी उसकी पूरी अभिक्रिया हम यहाँ पे देखेंगे।
सबसे पहले आ जाते हैं हम, जब इथाइलिन एब्सेंट है उस टाइम पे क्या होगा, इसका जो रिसेप्टर है वो कैसा हो जाता है, एक्टिव हो जाता है, इसीलिए हमने क्या बोलते हैं, नेगेटिव रेगुलेटर कहते हैं। जब एब्सेंस है इथाइलिन तब ये E T R one active होता है, और ई टी आर वन जब एक्टिव होगा तब क्या करता है, ये serine threonine kinase signalling pathway होता है उसे ये एक्टिव कर देता है। इसी का, अ, सी टी आर वन इसी की प्रोटीन है, सिग्न, अ, काइनेज प्रोटीन है सी टी आर वन। और जब ये एक्टिव हो जाएगा तो इसका काम होता है E I N two protein को फॉस्फोराइज करना, ठीक है। सी टी आर वन अगर एक्टिव है तो ये E I N two protein को क्या कर देता है, फॉस्फोराइज कर देता है। अब फॉस्फोराइज हो जाएगा तो इसका क्या होगा, polyubiquitination and proteasomal degradation of transcription factor E I N three, ठीक है। ये क्या कर देगा आगे, अगर ये फॉस्फोराइज हो गया तो ये E I N three protein को क्या कर देगा, इसका पॉलीयूबिक्विटलाइजेशन या फिर प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन कर देता है। अब इसी जैसे ही E I N three, a, factor का क्या होगा, अ, प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन होगा, वैसे ही आपके इथाइलिन रेस्पॉन्स जीन कैसे हो जाएँगे, ऑफ हो जाते हैं, ठीक है। क्या हो जाते हैं, ऑफ हो जाते हैं। एक तो आपको ध्यान रखना है ये, ठीक है। लेकिन अगर हम मान लें इथाइलिन प्रेजेंट है, तो प्रेजेंट होने पे क्या हो जाता है, इसका रिसेप्टर है, ये इसका रिसेप्टर है, ये वाला भी, ये वाला भी, तो ये काइनेज pathway है सी टी आर वन, ठीक है। अब देखिए E T R one inactive हो गया तो ये क्या करेगा, इसके काइनेज को, serine threonine kinase protein C T R one को इनएक्टिव कर देगा, ये भी इनएक्टिव हो जाएगा। अगर ये भी इनएक्टिव हो गया तो अब, अब क्या होगा, ई I N to का फॉस्फोराइलेशन नहीं हो पाएगा। और जब इसका फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा तो फिर ये ई I N three का कहाँ से डिग्रेडेशन कर पाएगा, नहीं कर पाएगा ना। Unphosphorylation E I N two cleaved by protease enzyme and C termination fragment migrate into nucleus. जब तक ये फॉस्फोराइज रहता है, जब तक इस पे फॉस्फेट अटैच है, तब तक ये क्या रहता है, सेफ रहता है। इससे प्रोटीएज एंजाइम से सेफ रहता है तब तक ये। जब तक ये E I N two protein phosphorize है तब तक ये क्या है, सेफ है। किसके, किस एंजाइम से नहीं कटेगा ये, प्रोटीएज से। अगर ये फॉस-, इस पे फॉस्फेट ग्रुप आएगा, जैसे ही फॉस्फोराइज होगा तो ये सेफ रहेगा। अगर नहीं हो पाता है तो उस कंडीशन में क्या होगा, इस पे, आ, आ, कौन आएगा, प्रोटीएज आएगा और इसे सी टर्मिनल को अलग कर देगा, एन टर्मिनल को अलग कर देगा और इसका सी टर्मिनल वाला पोर्शन है वो न्यूक्लियस में चला जाता है। अब जैसे ही न्यूक्लियस में जाएगा तो E I N two fragment, कौन सा फ्रेगमेंट, सी टर्मिनस वाला फ्रेगमेंट है, वो E I N three protein का क्या कर देगा, जो डिग्रेडेशन हो रहा था या फिर पॉलीयूबिक्विटिनाइजेशन हो रहा था उसे क्या कर देता है, ये इनहिबिट कर देता है, इसे रोक देता है। अगर ये, ये आपके ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर ही ये कैसे हो जाएँगे, अ, नहीं टूटेंगे तब आपके इथाइलिन रेस्पॉन्स जीन ऑन हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं? इथाइलिन रेस्पॉन्स जीन ऑन हो जाते हैं। तो दोनों में बेसिक सा अंतर है। अगर आपके इथाइलिन एब्सेंट है तो आपके रिसेप्टर भी एक्टिव होगा, काइनेज pathway भी एक्टिव हो जाएगा और आपके ई I N two protein है वो फॉस्फोराइज हो जाएगी, वो आगे चल के आपके ई I N three का डिग्रेडेशन कर देगी। उसकी वजह से ये आ, आपके रेस्पॉन्स जीन कैसे हो जाते हैं, ऑफ हो जाते हैं और इथाइलिन काम नहीं कर पाती है। लेकिन अगर मान लीजिए इथाइलिन प्रेजेंट है तो उस कंडीशन में इसके रिसेप्टर कैसे हो जाते हैं, इनएक्टिव हो जाते हैं, काम नहीं करते हैं। उस कंडीशन में आपका इसका काइनेज pathway भी इनएक्टिव हो जाता है। अब क्या होगा, अगर C T R one inactive है तो ये ई I N T protein के जो दो पोर्शन होते हैं, एक तो एन वाला पोर्शन होता है, एक सी वाला पोर्शन होता है, ठीक है, इसको फॉस्फोराइज नहीं कर पाएगा। अगर ई I N to को फॉस्फोराइज नहीं किया, अब इस पर कौन सा एंजाइम आएगा, प्रोटीएज एंजाइम आएगा और इसे कट कर देगा और इसका सी टर्मिनल वाला पोर्शन है वो किस में चला जाता है, वो न्यूक्लियस में चला जाएगा। किसमें चला जाएगा, वो न्यूक्लियस में चला जाएगा। अगर न्यूक्लियस में चला गया, अब ये क्या कर देगा, ई I N three protein को स्ट्रॉन्ग कर देगा, उसे ये डिग्रेडे, डिग्रे, उसे अपघटित नहीं होने देगा, ना ही उसका पॉलीयूबिक्विटनाइजेशन होने देगा। उस कंडीशन में इथाइलिन रेस्पॉन्स जीन कैसे हो जाते हैं, ऑन हो जाते हैं। अब यहाँ पे मैं आपसे कुछ चर्चा करने वाला हूँ। जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए इथाइलिन एब्सेंट है, उस कंडीशन में क्या होता है आपके कंडीशन में क्या होता है आपके ई टी आर वन क्या होता है, एक्टिव होता है, C T R one active होता है, ई I N to क्या होता है, फॉस्फोराइज होता है, जिसकी वजह से ई I N three का क्या कर देता है, डिग्रेडेशन और यूबिक्विटिनाइजेशन कर देता है, ठीक है, जिसकी वजह से इसके जीन क्या हो जाते हैं, ऑफ हो जाते हैं। अब यही उल्टा काम किस में होगा, ऑन होगा। जब ये तो एब्सेंट है, अगर मान लीजिए प्रेजेंट है तो उस कंडीशन में क्या होता है, E T R one inactive हो जाता है, इसका काइनेज pathway है सी टी आर वन वो इनएक्टिव हो जाता है। अगर ये इनएक्टिव हो गया तो ई I N to phosphorize नहीं हो पाता है, तो ये फॉस्फोराइज नहीं होगा तो ई I N three भी डिग्रेड, ई I N three क्या नहीं हो पाता है, डिग्रेड नहीं होता है, ठीक है। अगर ये डिग्रेड नहीं होगा तो इसका जीन आपको कैसा हो जाएगा, इसके रेस्पॉन्स जीन ऑन हो जाते हैं। ये मैंने बेसिक बताया आपको ethylene race, race रिक signalling pathway किस तरह से वर्क करता है। I hope आपको समझ में आया होगा। एक बार आप वापस से देखेंगे आपको गारंटी से समझ में आ जाएगा। थैंक्स, मिलते हैं नई वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ। धन्यवाद।